प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी जी का संकल्प है कि हमें भारत को 2030 तक अंतराश्ट्रेट ड्रोन हब के लीडर के रूपे परिवर्तित करना है हमें देश का नेत्य तो नहीं लेकिन विश्व का नेत्य तो इस शित्र में करना है और नीती आयोग के CEO अमिताब कान जी के साथ हमारा मंत्रा ले मिलकर कार्य कर रहा है जैसे मैंने कहा कि तीन पईयों के आधार पर इस शित्र को हम आगे ले जा रहे है पहला पईया है पॉलिसी का और आप लोग ने स्वेम देखा है कि किस तीवर गती से क्रियानवन हम लोग पॉलिसी के कर रहे हैं उसी के साथ दूसरा पैया है इंसेंटिव व्याई करने करेगी प्रदानमंत्री जी के नितित्त में हम लोग ने कुरियानमन किया है उससे मैनिफेक्चरिंग को भी और सर्विसेज को भी एक नया प्रोथसाहन मिलेगा और तीसरा पईया है स्वतर डिमांड क्रियेट करना और भारत सरकार के 12 मिनिस्ट्रीज ने वो डिमांड क्रियेट करने की कोशिश की है पॉलिसी के तहए तो आपको जिसे पता होगा कि आगस्ट लास्ट यर में एक बहुती बहुती लिब्रलाइस पॉलिसी आई थी जिसमें तमाम फॉर्म और लाइसेंसे और अप्रूवल्स वगिरा सब हटा दिये गए थे और है न पचछेस फ़ॉर्म से 5 फ़ॉर्म कर दिये गए बहतर किस्म की फीस होती थी अब सरब 4 तरे की फीस होती है कई कई हजारों की फीस होती है वो 100-60 रुपई की फीस फीस हो गई है तो उसको सिंप्लिफाई किया गया है उसी के तीन हफ़ते के अंदर सरकार ने PLI स्कीम क्याबिनेट ने इसको अप्रूफ किया था जिसके तहथ हम 120 करोण रुपए तीन साल में सारे ड्रोन मैनुफैक्चर को देंगे वो इसका पर्टिकुलर फॉर्मूला उसके विसिस पर औ और ड्रोन रूल्स आने के एक महिने के भीतरी सितंबर के एंड में हमने ड्रोन का एर स्पेस मैप भी रिलीज किया था जिसमें की 90 प्रतिशत भारत का जो लैंड मास है अब वो ग्रीन जोन डिकलेर हो गया पहले सब 20-30 परसंट हुआ करता था तो उसको बढ़ा के अल्मू पॉलसी आई थी अक्टूबर में फिर हमने जनवरी में ये ड्रोन सर्टिफिकेशन स्कीम निकाली थी जिसके तहत आप कोई भी जो नया हमारा यूबा स्टार्ट अप है वो ड्रोन अगर बनाता है तो वो ये डिजिटर स्काइप प्लैटफॉम आ रहा है उसके उपर अप 26 जनवरीक हुआ 26 जनवरीक इसी साल हमने सारे जो पांच फॉर्म थे ड्रोन रूस के अब तो कम हो गए वो 25 से पांच फॉर्म हो गए तो पांचों फॉर्म भी ऑनलाइन कर दिये तो अब आप कोई इमेल भेजने की डीजी सीय या मिनिस्ट्री को किसी को भेजने की जरूत जो पडोसी है उनके काफी सारे ड्रोन आरहे से तो उसको बैन कर दिया गया है